मेरे पास है मेरी नियती है वासुदेर, स्वर्ण रहे, ये मेरी इच्छा से पढ़ते हैं मैं जो अंक मंगो, वही प्राप्त होते हैं और मेरी नियती ही मेरे पास है मामा स्ट्री अंक तो ईश्वर की इच्छा से प्राप्त होते हैं, किन्तु पासे पासे में अपनी इच्छा से भैंकता हूँ कादपर पासे भैंकना एक कर्म है मामा स्री और प्राप्त होने वाला अंक उस कर्म का फल आप अपने फल पर नियंद्रन रखने का प्रैफ में करते रहे जीवन फर और मैं मैं अपने कर्म को अपनी इक्छा के बंधन में रखता हूँ मैं निर्ने करता हूँ वासे कब थैंकने और कब नहीं वासुदेव कर्म तो मनुष्य सदा ही अपनी इच्छा से ही करता है किन्तु जम अंक उचित प्राप्त होने लगे तब मनुष्य जीवन में चीतता है यथार तो लीजिए मैं अपना दाव थोड़ता हूँ आप के लिए वासुदेव आपके चारू मेरू अभी यात्रा पर निकले भी लिए और मेरा एक मेरू आदी यात्रा पूर्म कर चुका है तो फिर भी पासे नहीं फ्रेकिंगे लेक्ष्य आप फेले जैसी वासुदेव की इच्छा है मनुष्य अपने कर्मों के फल को नियंत्रन करने का प्रेत्न करता है सदा कि अपने कर्मों के फल को अपनी इक्छा से प्राप्त करने का प्रेत्न करता है किन्तू जब पासे हाथ में आते हैं तो जुआरी बिना खेले रहे नहीं पाता वो ये जान ही नहीं पाता कि उसमें पासों को नहीं बांधा पासों ने उसे बांधा है जीवन में भी मनिूष्य यही चिंता करता है कि उसे उसके कर्मों का उचित भल मिलेगा या नहीं ये चंता नहीं गता मामा श्री यह कर्म करने का उचित समय है या नहीं खेलिये मामा श्री पाउ बारा लीजिय वासुले मैंने आपसे कहा था कि मेरे पास से मेरी इच्छा के अनुसार फल देते हैं इसलिए आपके कर्म के सिद्धांतों पर मेरा विचार करना आउशिक में मनुष्य जब सफलता की यात्रा पर होता है तो ऐसे ही विचार करता है इसी कारण से जब उसे निश्फलता का प्रथम समाचार मिलता है तो मंदर की और दौडता है और फिर सफलता मिलते ही उसे स्वयम पर विश्वास होने लगता है वास्तव में उसका संपून विश्वास ना स्वयम पर है ना इश्वर पर दोड़ता रहता है कांधार से हस्तनापुर, हस्तनापुर से द्वारका और द्वारका से मगन वासे भैकता रहता है इसे लगता है कि वो जीत रहा है किन्तु जीवन कोई द्यूत सभा तो नहीं मामा श्री कि केवल सामने बैठा व्यक्ति ही खेल रहा हूँ हमारी द्रिश्टी मर्यादा के पार भी अनेक लोग हैं जो अपने अपने दाफ खेल रहें उनका परिणाम भी हम पर पड़ता है है ना मामा श्री इस दिये में परिणाम पर नहीं कर्म पर अधिकार रखने का प्रेत्न करता है